lakshmi के आठ रूप, प्राचीन ग्रंथों में इनको अष्टलक्ष्मी कहा गया है। हमारे जीवन में lakshmi के इन आठों रूपों का समान रूप से महत्व है, परंतु हमने सिर्फ धन lakshmi को ही विशेष महत्व दिया है, बाकी अन्य सात की हमने उपेक्षा की है, जिसके परिणाम स्वरूप हमें अपने जीवन में शांति, सुख नहीं है। धन है लेकिन बीमार होने की वजह से उस धन का भी हम आनंद नहीं ले सकते हैं। तो lakshmi के आठों रूपों का हमें अपने जीवन में उनकी कृपा चाहिए। इसी को आज मैं आपको वास्तु के अनुसार जानकारी दूंगा कि कैसे हम lakshmi के आठों रूपों को अपने जीवन में उनका आशीर्वाद लेके अपने जीवन को आनंदमयी बना सकते हैं। lakshmi का पहला रूप आदि lakshmi। आदि lakshmi आध्यात्म है। मैं कौन हूं, मेरे जीवन का क्या उद्देश्य है, वही आदि lakshmi है। ज्योतिष में आदि lakshmi गुरु है और वास्तु में आदि lakshmi की दिशा है नॉर्थ ईस्ट, ईशान, उत्तर पूर्व। अपने घर में ईशान को संतुलित रखें, आदि lakshmi की कृपा आपके जीवन में बनी रहेगी। lakshmi का दूसरा रूप धन lakshmi, सोना चांदी पैसा, जो भी भौतिक सुख है वो धन lakshmi है और ज्योतिष में धन lakshmi शुक्र है। वास्तु के अनुसार घर में धन lakshmi की दिशा है अग्नि, साउथ ईस्ट, दक्षिण पूर्व दिशा। इसको अपने घर में संतुलित रखें, आपके जीवन में धन lakshmi की कृपा बनी रहेगी। तीसरा lakshmi का रूप धान्य lakshmi, इनको भोजन की देवी भी कहा गया है। इनका संबंध स्वास्थ्य से है। अच्छा स्वास्थ्य है, धन lakshmi की कृपा है, आप जीवन के जितने भी सुख हैं उनका आनंद ले पाएंगे। ज्योतिष में इनका संबंध सूर्य और चंद्रमा से है और वास्तु में इनकी दिशा है पूर्व दिशा और वायव्य, नॉर्थ वेस्ट, उत्तर पश्चिम दिशा। अपने घर में पूर्व दिशा और वायव्य कोण को वास्तु अनुकूल रखें, आपके जीवन में धान्य lakshmi की कृपा बनी रहेगी। lakshmi का चौथा रूप गज lakshmi, भाग्य lakshmi, राज lakshmi। गज lakshmi से व्यक्ति के जीवन में बड़ी-बड़ी गाड़ियां, लग्जरी कार का यह प्रतीक है। भाग्य lakshmi से व्यक्ति की किस्मत चमकती है और राजलक्ष्मी की कृपा हो तो व्यक्ति अपने जीवन में बहुत उन्नति करता है। और ज्योतिष में इनका संबंध है सूर्य से और वास्तु में इनकी दिशा है पूर्व दिशा। पूर्व दिशा अगर आपके घर में या आपकी प्रॉपर्टी में संतुलित है तो आपको अपने जीवन में गज भाग्य राजलक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी। lakshmi का पांचवां रूप संतान lakshmi।
आपके बच्चे परोपकारी हैं, आज्ञाकारी हैं, मां-बाप की सेवा करने वाले हैं। वो तभी संभव है जब आपके जीवन में संतान lakshmi की आप पे कृपा है। ज्योतिष में इनका संबंध शुक्र और गुरु से है और वास्तु में इनकी दिशा है अग्नि साउथ ईस्ट और नॉर्थ ईस्ट ईशान। अपने घर में ईशान और अग्नि को बैलेंस रखिए, संतुलित रखिए, आपके जीवन में संतान lakshmi की कृपा बनी रहेगी। lakshmi का छठा रूप वीर lakshmi, धैर्य lakshmi। वीर lakshmi साहस शक्ति का प्रतीक है और धैर्य lakshmi व्यक्ति में आत्मविश्वास उत्पन्न करता है। वीर lakshmi का संबंध मंगल से है और वास्तु में इनकी दिशा है साउथ, दक्षिण दिशा, यम की दिशा। धैर्य lakshmi का संबंध शनि से है और वास्तु में इसकी दिशा है पश्चिम वेस्ट। अपने घर में साउथ और वेस्ट को संतुलित रखें, आपके जीवन में वीर और धैर्य lakshmi की कृपा बनी रहेगी। lakshmi का सातवां रूप विजय lakshmi। संकट हम सभी को अपने जीवन में झेलना पड़ता है, उनसे कैसे लड़ें, उन पे कैसे विजय प्राप्त करें, हार नहीं माननी है, यह विजय lakshmi है। और विजय lakshmi का ज्योतिष में संबंध है सूर्य और मंगल से। वास्तु में इसकी दिशा है पूर्व दिशा और दक्षिण दिशा। ये दोनों दिशाएं आपके घर में संतुलित हैं तो विजय lakshmi की कृपा आपके जीवन में बनी रहेगी। lakshmi का आठवां और अंतिम रूप विद्या lakshmi। सभी भौतिक सुखों में विद्या को सर्वोच्च माना गया है और विद्या lakshmi स्वयं बुद्ध है और वास्तु में इनकी दिशा है उत्तर दिशा। अगर उत्तर दिशा आपके घर में संतुलित है तो आपको अपने जीवन में विद्या lakshmi की कृपा आपको आपके जीवन में देखने को मिलेगी, बनी रहेगी। lakshmi के आठों रूप वास्तु के अनुसार कैसे आप अपने जीवन में इनकी कृपा प्राप्त कर सकते हैं, जो जानकारी दी गई है उनके अनुसार नियमों का पालन करें और अपने जीवन को आनंदमय करें।